चले देखते हैं question number third का 7th part अब यहाँ पर हमारे पास values under root में given है मेरे बच्ची under root देखते ही डर जाते हैं under root देखे डरने की कोई ज़रत नहीं है क्योंकि हम इसे सीले तरीके से solve करना जानते हैं हमें plus minus भी अब आ गया क्योंकि अभी हमें एक chapter की है तो हम यहाँ इस तरह से लिखेंगे equal 3 x के जगे हमने रखा minus 1 upon under root 3 कुछ इस तरह से और इस पर हमने square कर दिया because it had a square minus 1 यह तो ठीक है हम यहाँ से solve करेंगे न 3 minus 1 upon under root 3 के square का क्या किया जाएगा तो देखे under root 3 के square का मतलब होता क्या है मतलब इस value का meaning कुछ ऐसा है 1 upon under root 3 into 1 upon under root 3 और दोनों के उपर minus का sign है जब हम इने multiply करेंगे तो 1 और 1 multiply होके 1 ही रहेगा और यह minus के sign ही उसरे को खतम कर देंगे under root 3 और under root 3 multiply होने के बाद सिर्फ 3 ही बचता है है ना? क्यों 3 बचता है यहाँ पर अब और आप under root 3 और under root 3 को multiply करेंगे तो आपके पास आएगा under root 9 जिसके value eventually हमारे पास 3 ही होती है तो उसका मतलब यह जो part है यह तो बन गया हमारा 1 upon 3 जब भी आप ऐसी calculation करते हैं आप rough work side में करके देखा करें और इसको जरूरी नहीं है कि आप आपको यह notebook के back side में ही करेंगे यह आप side में जो rough notebook में काम करते हैं यह सारा काम अपनी जिस notebook में कर रहे है उसी के side में आप कर सकते हैं आपके teacher देख सकते हैं कि आपने calculation की है कि नहीं की है तो आप ऐसा लिखेंगे minus का 1 right आप क्या करेंगे अब सबसे पहले हम इन दोनों को solve करेंगे क्योंकि हमें multiply solve करना है क्या यह 3 और 3 एक दूसरे को divide कर देंगे of course divide कर देंगे अब क्या बचा? सिर्फ 1 बचा और यहाँ पर बचा है minus का 1 यह पूरा खतम हो चुका है क्योंकि 3 into 1 upon 3 1 बन गया 1-1 हमारे पास आगया 0 ठीक है